Hello everyone, good morning to all of you. Last time हमने जर्नल करेक्टर किए हैं प्लाटी हेलमेंट्स के, ठीक है। प्लाटी हेलमेंट्स का आपको पता चल गया कि उसमें फ्लैटवॉर्म्स आते हैं, ठीक है। तो आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ Platyhelminthes, ठीक है। प्लाटी हेलमेंट्स की हमने क्या करनी है, क्लासिफिकेशन करनी है। प्लाटी हेलमेंट्स की तीन ही क्लासेस हैं, टर्बुलेरिया, ट्रीमेटोडा और सिस्टोडा, ठीक है। तीन क्लासेस हैं हमारे पास। अब जो ये टर्बुलेरिया, ट्रीमेटोडा और सिस्टोडा हैं, इसमें टर्बुलेरिया हमारे पास फ्री लिविंग है, ठीक है, मतलब ये पैरासिटिक नहीं है। ट्रीमेटोडा की बात करें या सिस्टोडा, ये दोनों की दोनों पैरासिटिक फॉर्म्स हैं, ठीक है। होस्ट पे, दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे इनका सर्वाइवल होता है। अब जो टर्बुलेरिया है इसकी एग्जांपल आपने बाकी कुछ याद नहीं करना, इनकी कोई आगे फर्दर आपने, अ, फर्दर क्लासेस के कोई कैरेक्टर याद नहीं करने, आपने जस्ट इनके एग्जाम्पल्स के नाम याद रखने, ठीक है। जो टर्बुलेरिया है, टर्बुलेरिया में हमारे पास तीन एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ लिखी हुई हैं, एक दो और होगी आपके लिए, दो ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक डुगेसिया, एक प्लेनेरिया, ठीक है। तो फ्री लिविंग जो है टर्बुलेरिया, इसमें तीन एग्जाम्पल्स हैं, डुगेसिया, कन्वोल्यूटा और प्लेनेरिया। आपको दो ज्यादा इंपॉर्टेंट याद रखनी है और इनमें से भी ये प्लेनेरिया मोस्टली पूछी जाती है। पूछी क्या जाती है, ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है फ्री लिविंग Platyhelminthes कौन सा है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में आएगा तो आपको ऑप्शंस दिए होंगे, ऑब्जेक्टिव में ही मोस्ट प्रोबेबली पूछा जाता है, तो प्लेनेरिया हमने नाम याद रखना है। उसके बाद ट्रीमेटोडा जो है, ट्रीमेटोडा में हमारे पास फेशियोला हेपेटिका और सिस्टोसोमा। आपने इसका क्या देखना है, इनके कॉमन नेम देख लेना। इसका मैं बता देती हूँ, लीवर फ्लूक, फेशियोला हेपेटिका को लीवर फ्लूक बोलते हैं। सिस्टोसोमा का कॉमन नेम आप मुझे कल बताओगे, ठीक है। इसका कॉमन नेम आपको कहीं पे भी गूगल में मिल जाएगा, इसका कॉमन नेम देखना जरूरी है। तो ये किसमें आती है, ट्रीमेटोडा। उसके बाद हमारे पास क्लास है सिस्टोडा, इसमें हमारे पास दो हैं, टेनिया सोलियम और इकाइनोकोकस, ठीक है। तो टेनिया सोलियम को कॉमनली टेपवर्म बोलते हैं, इकाइनोकोकस का भी आप खुद नाम देख के बताओगे, ठीक है। इजी वाले मैंने बता दिए, सिस्टोसोमा और इकाइनोकोकस कोई टफ वाले नहीं है, बट ये है कि आप खुद इनको ढूंढ लेना, सिस्टोसोमा और इकाइनोकोकस के कॉमन नेम क्या है। बस आपने इसी तरह ग्राफिकल फॉर्म में लिखना है, इससे ज्यादा कोई एक्सप्लेनेशन नहीं लिखनी, ठीक है। तो यहाँ तक हमारी क्लासिफिकेशन हुई। उसके बाद एक छोटा सा टॉपिक है जिसमें बच्चों को बड़ी कंफ्यूजन रहती है, उस पे आते हैं सिलोम, ठीक है। अब ये सिलोम क्या होता है, सिलोम मैंने लिखा है body cavity between intestinal canal and body wall. जैसे मैंने ये एक डायग्राम बनाई हुई है, ये मान लो कोई भी ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म है जिसकी ये बॉडी है, पूरी बॉडी के अंदर पूरी ये क्या है, एलिमेंट्री कैनाल या इंटेस्टाइन की बात करें, जैसे हम अपनी बॉडी की बात करें, हमारी एक पूरी बॉडी है, ठीक है। पूरी बॉडी के बिल्कुल सेंटर में हमारी माउथ से स्टार्ट होती है एलिमेंट्री कैनाल, एनस तक रन करती है, मतलब हमारी पूरी बॉडी में रन करती है क्या, हमारी एलिमेंट्री कैनाल। अब जो एलिमेंट्री कैनाल है उसके सराउंडिंग में जो खाली जगह है उसको सिलोम बोलते हैं, ठीक है। मतलब बॉडी के बिल्कुल सेंटर में एलिमेंट्री कैनाल है और उस एलिमेंट्री कैनाल के सराउंडिंग में जो भी खाली जगह है, जो भी खाली स्पेस है, उसको हम क्या बोलेंगे, सिलोम बोलेंगे, या फिर उसको हम क्या बोलते हैं, बॉडी कैविटी बोलते हैं, ठीक है। या तो सिलोम या फिर हम क्या बोलते हैं, बॉडी कैविटी। अब जो ये सिलोम है, बॉडी कैविटी है, इसका बेनिफिट क्या है, आखिर ये होती क्यों है, इसका होने का कुछ तो बेनिफिट होगा तभी बॉडी कैविटी होती है। देखो होता क्या है, हमारी, मैं अपनी ही एग्जांपल लेके चलती हूँ क्योंकि अपनी अकॉर्डिंगली इजी थोड़ा समझ आएगा। हमारी बॉडी में जैसे कि लंग्स हैं हमारी थोरेसिक कैविटी में, चेस्ट में मान लो लंग्स हैं, हार्ट है, तो ये ऑर्गन्स ना थोड़े बहुत कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते रहते हैं, मतलब इनको थोड़ी सारी जगह चाहिए होती है एक्सपेंड करने के लिए। जैसे कि हम हवा अंदर लेते हैं तो हमारे लंग्स जो हैं थोड़े एक्सपेंड करते हैं, थोड़ा फैल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हम एक्सहेल हवा बाहर छोड़ते हैं, थोड़े सारे कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। तो इन ऑर्गन्स की कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के लिए जो जगह चाहिए होती है वो कौन फुलफिल या कौन प्रोवाइड करता है, बॉडी कैविटी, ठीक है। इसीलिए बॉडी कैविटी प्रेजेंट होती है लिविंग ऑर्गेनिजम्स में। अब जो बॉडी कैविटी है, ऐसा नहीं है कि सब ऑर्गेनिजम्स में एक जैसी बॉडी कैविटी प्रेजेंट होगी। कुछ एक हमारे पास ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनमें बॉडी कैविटी बिल्कुल एब्सेंट होती है, कोई बॉडी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती, उनको हम क्या बोलते हैं, एसिलोमेट, ठीक है। आप एक चीज याद रख लेना, कोई भी ऐसा वर्ड जिसके पीछे ए लगा हो वो क्या इंडिकेट करता है, एब्सेंस, ठीक है। तो एसिलोमेट में एब्सेंस ऑफ बॉडी कैविटी, कोई बॉडी कैविटी नहीं होगी। इसमें हमारे पास एग्जांपल्स क्या आएंगी, एग्जांपल्स मैं आपको बता देती हूँ। इसमें हमारे पास आएगी पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा और प्लाटीहेलमिन्थ्स। तीन फाइलम हमारे पास किस में आते हैं, एसिलोमेट्स में आते हैं। उसके बाद हम आते हैं सीडोसिलोमेट। सीडोसिलोमेट, हाँ पहले ये एग्जांपल्स देख लो, उसके बाद मैं आपको डिफरेंस बताऊंगी एसिलोमेट, सीडोसिलोमेट और यूसिलोमेट का, ठीक है। तो सीडोसिलोमेट मतलब फॉल्स बॉडी कैविटी प्रेजेंट है, इसमें हमारे पास एग्जांपल है एस्केलमेंथिस, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यूसिलोमेट, यूसिलोमेट का मतलब ट्रू बॉडी कैविटी प्रेजेंट है और एग्जांपल हमारे पास एनिलिडा के आगे जितने भी फाइलम है, चाहे वो इनवर्टिब्रेट हैं या वर्टिब्रेट हैं, सारे, ठीक है। अब बात आती है एसिलोमेट तो खैर साइड हो गया, बॉडी कैविटी बिल्कुल प्रेजेंट नहीं है। बात आती है सीडोसिलोमेट और यूसिलोमेट के, सीडोसिलोमेट और यूसिलोमेट में क्या डिफरेंस है, ठीक है, इस चीज को हम देखते हैं। देखो ये मैंने डायग्राम्स बनाई हुई है, ये बनाई है गट मतलब एलिमेंट्री कैनाल, एलिमेंट्री कैनाल है ये पूरी, मैं इसको फिल कर देती हूँ। एलिमेंट्री कैनाल है, इसके बाहर जो ये जगह बची हुई है, ठीक है, ये जो जगह बची हुई है ये क्या है हमारे पास, सिलोम या फिर बॉडी कैविटी। अब जो ये बॉडी कैविटी है, मतलब कि ये खाली जगह है, इस साइड से मेसोडर्म से लाइंड है, अंदर वाली साइड से मेसोडर्म से लाइंड नहीं है, ठीक है। मेसोडर्म से सिर्फ बाहर वाली साइड से, जो ये मैंने रेड कलर का शो किया है, मैं इसकी आपको दूसरी फिगर्स भी सेंड कर दूंगी। बाहर से ये मेसोडर्म से लाइंड है लेकिन अंदर से मेसोडर्म से लाइंड नहीं है, इसीलिए इसको बोला जाता है फॉल्स बॉडी कैविटी या फिर सीडोसिलोम, ठीक है। उसी तरह इस एग्जाम इस वाली डायग्राम पे आओ, ये है सेंटर वाली गट, मैं इसको भी फिल कर देती हूँ, ये है गट, ठीक है।
इसके, इस गट के ये वाली साइड भी मेसोडर्म से लाइंड है, ये वाली गट, गट तो खैर ये आ गई, ये बॉडी कैविटी है, ये खाली जगह जो है बॉडी कैविटी है। बॉडी कैविटी देखो यहाँ से भी मेसोडर्म से लाइंड है, यहाँ से भी मेसोडर्म से, दोनों जगह से किससे लाइंड है, मेसोडर्म से लाइंड, ठीक है। तो अगर बॉडी कैविटी पूरी तरह से मेसोडर्म से लाइंड हो उसको बोला जाता है यूसिलोमेट या ट्रू बॉडी कैविटी, ठीक है। और अगर बॉडी कैविटी किसी एक साइड से, अ, मेसोडर्म से लाइंड है उसको हम क्या बोलेंगे, सीडोसिलोमेट। और अगर बॉडी कैविटी है ही नहीं, जैसे ये एग्जांपल मैंने डायग्राम बनाई हुई है, कोई खाली जगह नहीं है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, एसिलोमेट, ठीक है। इनकी डायग्राम्स दूसरी तरह से मैं आपको सेंड कर दूंगी, आपको उसमें से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आज तक, आज का हम यहीं तक रखते हैं, कल हम नेक्स्ट फाइलम को करेंगे।